Hello student, welcome back. Reasoning for BHU 2020 की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम देखेंगे डायरेक्शन टेस्ट यानी कि दिशा परीक्षण का पार्ट थ्री। इससे पहले मैंने इसका दो पार्ट अपलोड कर दिया और साथ में और भी कई सारे चैप्टर की वीडियो मैंने चैनल पर अपलोड कर दिया है और इसका एक अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है रीजनिंग फॉर BHU करके। आप वहां से विजिट करिए और पूरा का पूरा कोर्स आराम से देखिए, साथ में अपना नोट्स भी बनाइए ताकि जब भी आपका एग्ज़ाम हो उस समय आप अगर पूरा कोर्स एक बार फिर से रिवाइज कर लेंगे तो आपका कोई भी क्वेश्चन गलत होने का चांस ख़त्म हो जाएगा और आप अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर पाएंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन है, मोहन अपने घर से उत्तर दिशा की ओर पाँच किलोमीटर चलकर बाएं मुड़ा तथा चार किलोमीटर चला। वह पुनः बाएं मुड़ा और आठ किलोमीटर चलकर मंदिर पहुंच गया। मोहन के घर तथा मंदिर के बीच कितनी दूरी है ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए सबसे पहले क्या करना है, एक सेंटर पॉइंट बनाना है, ठीक है। अब यहाँ से उत्तर दिशा की ओर पाँच किलोमीटर चलता है, ठीक है। उत्तर यानी कि ऊपर, सेंटर से ऊपर कितना किलोमीटर, पाँच किलोमीटर, ठीक है। फिर बाएं मुड़ा, बाएं मतलब एंटी क्लॉकवाइज घड़ी की उल्टी दिशा में, तो आपके बाएं हाथ की तरफ, और कितना चला, चार किलोमीटर चला, ठीक है। फिर वह बाएं मुड़ा, वह पुनः बाएं मुड़ा और आठ किलोमीटर चलकर मंदिर पहुंच गया। यहाँ से फिर से बाएं मुड़ेगा तो किधर जाएगा, नीचे, यानी साउथ दिशा में कितना किलोमीटर, आठ किलोमीटर, ठीक है। तो ये कितना हो गया, आठ किलोमीटर। और यहाँ पहुँच गया मंदिर, ठीक है। ये क्या है, मंदिर है, और इसका ये घर होम है, ठीक है। अब पूछ रहा है कि ये जो मंदिर है और घर, इसके बीच की दूरी कितना है, ये वाली दूरी आपको बताना है। क्लियर है। चलिए तो कैसे निकालेंगे, पाइथागोरस का सूत्र आपको याद होगा, ठीक है। क्योंकि अगर ये चार किलोमीटर है तो ये भी क्या होगा, चार किलोमीटर ही होगा, ठीक है। तो ये चार किलोमीटर हो गया। अब देखिए अगर ये वाला पाँच किलोमीटर है तो ये भी कितना होगा, पाँच किलोमीटर होगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। तो जो अगर ये टोटल आठ किलोमीटर है तो ये जो बचेगा इतना नीचे, ये कितना बचेगा, तीन किलोमीटर। बात समझ में आ रही है। तो हमें क्या मिल गया कि एक चार किलोमीटर है, ये चार किलोमीटर और ये तीन किलोमीटर, ठीक है। और हमें ये निकालना है, कर्ण निकालना है, ठीक है। लंब और आधार पता चल गया, हमें क्या मिल गया, ऐसा कुछ मिल रहा है, ठीक है, ठीक है। एक कितना है, तीन है, एक चार है, और हमें ये निकालना है, ठीक है। तो आप कैसे निकालेंगे, तीन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस चार का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर, ठीक है। आपको मैंने फार्मूला बताया था ये कि अगर आपको ये पता है, ये पता है और ये निकालना है तो आपका सूत्र क्या होगा, अगर इसे ए मानते हैं, इसे बी, इसे सी मानते हैं, तो A square plus B square is equal to C square. तो यहाँ पर ए की वैल्यू कितना है, तीन का स्क्वायर, बी की वैल्यू चार का स्क्वायर और हमें सी निकालना है, ठीक है, सी स्क्वायर, ठीक है। तो सी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ प्लस चार का स्क्वायर सोलह, अंडर रूट में नौ और सोलह कितना हो जाएगा, अंडर रूट पच्चीस। अगर अंडर रूट से बाहर निकालेंगे कितना हो जाएगा, पाँच। ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है, पाँच किलोमीटर आपका आंसर आएगा। क्लियर है? चलिए, ऐसा कोई भी क्वेश्चन आपको मिले आप आसानी से आप लगा सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, दो व्यक्ति एक ही स्थान से विपरीत दिशाओं में चलना प्रारंभ करते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तथा चार किलोमीटर चलकर अपने अपने दाहिने मुड़ जाते हैं। ये बहुत ध्यान से देखिएगा, अपने अपने दाहिने मुड़ जाते हैं, ठीक है। इसके बाद और तीन किलोमीटर चलते हैं और तीन किलोमीटर चलते हैं। अब दोनों व्यक्तियों के बीच न्यूनतम दूरी कितनी है, ठीक है। न्यूनतम दूरी का मतलब कोई भी दो स्थान, वहाँ से दोनों के बीच सी-, सीधी एक खींची गई रेखा, वो क्या होगी, उसकी न्यूनतम दूरी होगी। मान लीजिए आ, एक व्यक्ति यहाँ है, एक व्यक्ति यहाँ है, एक व्यक्ति यहाँ है, ठीक है। तो इसके और इसके बीच की न्यूनतम दूरी क्या होगी, एक सीधी रेखा, ठीक है। ये नहीं कि अगर ऐसे ऐसे करते आएंगे तो ये क्या होगी, दूरी बढ़ जाएगी, ठीक है। किसी भी दो स्थान के बीच की जो न्यूनतम दूरी होती है उनके बीच सीधी रेखा होती है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। तो चलिए क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए, दो व्यक्ति एक ही स्थान से चलना प्रारंभ किए, मान लेते हैं वो स्थान क्या है, ये सेंटर पॉइंट यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ से अगर चलना शुरू करते हैं, ठीक है, और क्या कर रहा है, विपरीत दिशाओं में चलना शुरू करते हैं, यानी कि एक अगर पूरब जाएगा तो दूसरा किधर जाएगा, पश्चिम जाएगा, ठीक है। इसे मान लेते हैं ए और इसे मान लेते हैं बी, ठीक है। ये है सेंटर पॉइंट, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि चार किलोमीटर चलकर, यानी कि ए भी चार किलोमीटर चल रहा है और बी भी चार किलोमीटर चल रहा है, ठीक है। चार किलोमीटर चलकर अपने अपने दाहिने मुड़ जाते हैं, यानी कि ए अपने दाएं मुड़ेगा और बी अपने दाएं मुड़ेगा, ठीक है। तो ए का दायां क्या होगा, उत्तर दिशा, ठीक है, उत्तर दिशा, और बी का दायां क्या होगा, दक्षिण दिशा। बात क्लियर हो रही है, ठीक है।
तो अपने अपने दाएं मुड़ जाते हैं और तीन किलोमीटर चलते हैं, ठीक है। ए दाएं मुड़ता और तीन किलोमीटर चलता है, ठीक है। कितना किलोमीटर? तीन किलोमीटर, क्लियर। और बी भी दाएं मुड़ मुड़ता है और कितना? तीन किलोमीटर चलता है। ये ग्राफ बन गया। अब क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में, दोनों व्यक्तियों के बीच न्यूनतम दूरी कितना है, ठीक है। यानी कि ए यहाँ पहुँच चुका है और बी यहाँ पर पहुँच चुका है, ठीक है। और न्यूनतम दूरी यानी कि इनके बीच खींची गई एक सीधी रेखा, ठीक है, ये सीधी रेखा इसकी बात कर रहा है। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ क्या बन रहा है, दो त्रिभुज बन रहा है, ठीक है, जिसमें एक का लंब तीन और चार, दूसरे का भी तीन और चार, यानी कि अगर हम दोनों का कर्ण निकाल लें, ठीक है, ये दोनों का निकाल लें और दोनों को जोड़ लें तो आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। और आपको पता है अगर एक तीन है, दूसरा चार है, तो तीसरा क्या आता है, पाँच आता है, ठीक है। तो पाँच यहाँ आ जाएगा, पाँच यहाँ आ जाएगा और दोनों को जोड़ लेंगे, ठीक है, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, दस किलोमीटर। बात समझ में आ गई। जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिले तो आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है, आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पर। एक सुबह सूर्योदय के पश्चात मदन और गोपाल एक दूसरे के आमने सामने खड़े होकर आपस में बातें कर रहे थे। यदि गोपाल की परछाई मदन के बाएं हाथ की तरफ बन रही है तो गोपाल का मुख किस दिशा में होगा। देखिए, इसे मैंने बहुत ही अच्छे से समझाया है, अगर आपको याद होगा तो। जब भी सूर्योदय का समय होता है यानी कि मॉर्निंग टाइम होता है, तो सूरज किधर होता है, पूर्व दिशा में, ईस्ट डायरेक्शन में। और जो इसकी परछाई बनती है, अगर कोई भी यहाँ ऑब्जेक्ट है, वस्तु है या व्यक्ति है, उसकी परछाई पश्चिम दिशा में ही बनती है, ठीक है। ये बात मैंने बहुत अच्छे से क्लियर करा दी थी, ठीक है। और जब भी यहाँ पर खड़े व्यक्ति के बाएं बनती है, परछाई बाएं बनती है, इसका मतलब कि ये ज़रूरी हो जाता है कि उस व्यक्ति का मुख जो है उत्तर दिशा में होगा। बात क्लियर हो गई। अगर सुबह का समय है और परछाई किसी भी व्यक्ति के बाएं हाथ की तरफ बन रही है, यानी कि उस व्यक्ति का मुख जो है उत्तर दिशा में है। इतना मैंने क्लियर कराया था। और एक बात और बताया था कि अगर दाएं हाथ की तरफ बन रही है तो उस व्यक्ति का मुख किधर होगा, दक्षिण दिशा में होगा। तो क्वेश्चन में आप देख रहे हैं तो परछाई किधर बन रही है, मदन के बाएं हाथ की तरफ, ठीक है। यानी कि मदन का मुख जो है वो किस दिशा में है, उत्तर। मदन का मुख किस दिशा में है, उत्तर दिशा में। क्लियर है? अब पूछ किसका रहा है, गोपाल का मुख किस दिशा में। आप ये बताइए, अगर दो व्यक्ति आमने सामने खड़े हैं, एक व्यक्ति का मुख उत्तर दिशा में तो दूसरे व्यक्ति का मुख किधर हो जाएगा? बहुत सही, दक्षिण दिशा। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया? बहुत ही आसान है। आप जो इसका मैंने पार्ट सेकंड बनाया था उसमें मैंने ये बहुत ही अच्छे से क्लियर किया है, उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। आपके इस टाइप के क्वेश्चन जीवन में कभी नहीं गलत होंगे, आप विद इन सेकंड आप इसका आंसर देने में सक्षम हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन पर। एक व्यक्ति उत्तर दिशा में मुख करके खड़ा है, वह 135 डिग्री दाएं मुड़ता है और 90 डिग्री बाएं मुड़ता है। वह पुनः 135 डिग्री दाएं मुड़ता है और 90 डिग्री बाएं मुड़ता है। यही प्रक्रिया वह कुल 10 बार दोहराता है। ठीक है, 10 बार। अंत में व्यक्ति का मुख किस दिशा की ओर होगा? ठीक है, क्वेश्चन को समझिएगा बहुत ही ध्यान से। ठीक है, अगर इस सेंटर पॉइंट है, कोई व्यक्ति उत्तर दिशा की ओर मुख करके खड़ा है, मैं आठों दिशाएं बना लेता हूँ। ठीक है, एट डायरेक्शन। कह रहा है कि यहाँ से अगर वो 135 डिग्री दाएं मुड़ता है, अगर यहाँ से 135 डिग्री दाएं यानी कि क्लॉकवाइज मुड़ेगा तो कहाँ पहुँच जाएगा? साउथ ईस्ट डायरेक्शन में। ठीक है, फिर 90 डिग्री बाएं मुड़ता है, 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, तो यहाँ से 90 डिग्री वापस आएगा, कहाँ पहुँच जाएगा? नॉर्थ ईस्ट में। ठीक है, फिर कह रहा है और वह पुनः 135 डिग्री दाएं मुड़ता है, यानी कि अभी यहाँ पहुँच चुका है। ठीक है, यहाँ पहुँच चुका है। अब यहाँ से फिर से 135 डिग्री दाएं मुड़ेगा तो 135 डिग्री दाएं आएगा तो कहाँ पहुँच जाएगा? साउथ। ठीक है, और फिर 90 डिग्री बाएं जाएगा, वापस जाएगा, तो साउथ से 90 डिग्री जब आप वापस आएंगे तो कहाँ पहुँच जाएंगे? ईस्ट डायरेक्शन में। इसी तरीके से यह कुल 10 बार दोहराता है। 10 बार यानी कि 135 दाएं गया, 90 बाएं आया, ये एक बार हुआ, फिर से 135 दाएं 90 बाएं, इसी तरीके से कुल 10 बार। ठीक है, तो अंत में व्यक्ति का मुख किस दिशा की ओर होगा ये आपको बताना है। अगर आप एक चीज़ बहुत ध्यान से नोटिस कर रहे होंगे तो आपको पता चल रहा होगा जब एक बार प्रक्रिया पूरी होती है, यानी कि एक 135 दाएं गया और 90 बाएं आया, तो कुल 45 डिग्री का अंतर सिर्फ आ रहा है। ठीक है, यानी कि सबसे पहले उत्तर में था, जब एक बार प्रक्रिया पूरी हुई तो उत्तर पूर्व में हो गया, नॉर्थ ईस्ट में हो गया, और जब दोबारा पूरी हुई तो पूरब में आ गया, फिर तिबारा जब पूरा होगा तो वो कहाँ पहुँच जाएगा? साउथ ईस्ट में। चार बार में कहाँ पहुँच जाएगा? साउथ में। पांच बार में साउथ वेस्ट में, ठीक है। इसी तरीके से एक एक दिशा बढ़ता जा रहा है, ठीक है। कुल कितनी बार जाना है? दस बार, ठीक है। तो आपको पता कुल आठ दिशाएं हैं, तो आठ बार में तो वो पूरा फिर से अपनी जगह पहुंच जाएगा, यानी कि उत्तर में पहुंच जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद और कितना बच रहा है? दो बार, ठीक है। अब फिर से दो बार में कहाँ पहुंच जाएगा? पूरब में, ठीक है। यहाँ पर फिर से वो पहुंच जाएगा। ये हो जाएगा आपका आंसर। एक तरीका तो ये है, और दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका आपको एक मैंने कॉन्सेप्ट बताया था कि एक बार अगर दाएं जाए और एक बार बाएं आए, ठीक है, तो क्या हो जाता है? जीरो हो जाता है, यानी कि एक दायां प्लस एक बायां बराबर जीरो, ठीक है। फर्स्ट लेक्चर मैंने बताया था। तो इसी तरीके इसी तरीके से एक डिग्री राइट प्लस एक डिग्री लेफ्ट, ये भी तो जीरो हो जाएगा। बात क्लियर हो रही? यानी कि अगर हम टोटल राइट को जोड़ लें एक साथ और टोटल लेफ्ट को एक साथ जोड़ लें, उसके बाद जो ज़्यादा है उसमें से घटा लें, ठीक है। एक बार हम करते हैं, देखिए ध्यान से देखिएगा, बहुत ही अच्छा तरीका है ये भी। देखिए अगर हम टोटल राइट को जोड़ते हैं तो 135 गुणे 10 कितना हो जाएगा? 1350 डिग्री, ठीक है। 1350 डिग्री दाएं मुड़ेगा। और फिर टोटल लेफ्ट को जोड़ते हैं तो ninety is to ten into ten equal to कितना हो जाएगा? 900, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका राइट और ये हो जाएगा लेफ्ट। तो अगर हम टोटल 350 से 900 घटा देंगे, ठीक है, क्यों घटाएंगे? क्योंकि ये 900 जो लेफ्ट है वो 900 राइट को जीरो कर देगा, ठीक है। तो बचेगा कितना? 450 डिग्री राइट, ठीक है, ये बचेगा। और आपको पता है कि 360 डिग्री बराबर क्या हो जाता है? जीरो। 360 डिग्री अगर आप घूम गए फिर से वहीं पहुंच जाएंगे, तो आप फिर से इसमें से 360 डिग्री घटा सकते हैं, ठीक है। तो कितना बचेगा? 90 डिग्री राइट, ठीक है। तो 90 डिग्री राइट कहाँ से? नॉर्थ डायरेक्शन से। और जब भी आपको नॉर्थ डायरेक्शन से 90 डिग्री राइट जाना होगा तो आप कहाँ पहुँच जाएंगे? ईस्ट डायरेक्शन। और यह हो जाएगा आपका आंसर। एक तरीका यह भी है, आप इस तरीके से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप बहुत ही अच्छा लगा होगा वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।